सुप्रभात बच्चों, आज की हिंदी की कक्षा में हम पाठ बारह कितने कौवे के नवीन शब्द शब्द अर्थ और प्रश्न उत्तर लिखेंगे। तो जल्दी से अपनी हिंदी की कॉपी निकाल लीजिए और तैयार हो जाइए। सबसे पहले लिखेंगे नवीन शब्द। तो इसके लिए आपको सबसे ऊपर लिखना है दिनांक, यानी डेट लिखनी है। उसके बाद विचार लिखना है। विचार क्या है? सोचिए फिर बोलिए, यानी हमें कुछ भी चीज़ बोलने से पहले सोचना है। और उसके बाद लिखेंगे पाठ बारह और कितने कौवे। अब लिखेंगे नवीन शब्द। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं इन शब्दों को पहले पढ़ूँगी, आप भी मेरे साथ दोहराइए और उसके बाद आप लिखना प्रारंभ करेंगे, ठीक है? तो पहला शब्द है मंत्री। मंत्री। दूसरा सिंहासन। सिंहासन। तीसरा प्रबंध। प्रबंध। चौथा आज्ञा। आज्ञा। पांचवा गुस्सा। गुस्सा। छठा है राज्य। राज्य। सातवां दृश्य। दृश्य। आठवां बुद्धिमान। बुद्धिमान। नौवां प्रवेश। प्रवेश। और दसवां है दौरा। दौरा। तो ये रहे आपके नवीन शब्द। इसे आपको अपनी हिंदी की कॉपी में लिखना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हैं शब्द अर्थ। पाठ बारह, कितने कौवे और शब्द अर्थ। पहला है सभा। सभा यानी दरबार, जहाँ पर राजा के साथ उनके मंत्री, दरबारी सब बैठकर किसी भी मुद्दे पर विचार विमर्श करते हैं, बातें करते हैं। दूसरा है सिंहासन। सिंहासन का अर्थ होता है राजाओं के बैठने का आसन, जिस पर राजा महाराजा बैठते हैं। तीसरा है मंत्री। मंत्री का अर्थ है राजा को सलाह देने वाला, उसे मंत्री कहते हैं।
चौथा है दौरा। दौरा का अर्थ है जांच पड़ताल के लिए फेरा लगाना। किसी जगह की कोई जांच पड़ताल करनी है तो वहाँ जाकर देखना, तो ये कहलाता है दौरा। उसके बाद है प्रबंध। प्रबंध यानी व्यवस्था करना, उपाय करना, अरेंज करना, प्रबंध व्यवस्था। और छठा है चतुर। चतुर का अर्थ है चालाक, चालाक। और सातवां है प्रवेश। प्रवेश यानी भीतर आना। और आठवां है बुद्धिमान। बुद्धिमान का अर्थ है समझदार। अब बढ़ते हैं आगे प्रश्नोत्तर। तो इसे अपनी कॉपी में लिखना है इन सबको आप, आपको, और बहुत ध्यान से लिखना है। पहला प्रश्न है, कृष्णदेव ने मंत्री से क्या करने के लिए कहा? कृष्णदेव ने मंत्री से क्या करने के लिए कहा? उत्तर है, कृष्णदेव ने मंत्री को राज्य के दौरे के लिए सारा प्रबंध करने के लिए कहा। क्योंकि जो महाराज थे वो राज्य का दौरा करना चाहते थे, इसलिए उसके लिए उन्होंने मंत्री से सारा प्रबंध करने को कहा। उसके बाद आपको दो पंक्तियाँ छोड़नी है, जैसे मैम ने छोड़ा है। अगला प्रश्न लिखेंगे, प्रश्न दो, तेनालीराम दरबार में देर से क्यों पहुँचे? तेनालीराम दरबार में देर से क्यों पहुँचे? उत्तर है, तेनालीराम दरबार में देर से इसलिए पहुँचे क्योंकि वे कौवों को रोटी खिलाने गए थे। तेनालीराम दरबार में देर से इसलिए पहुँचे क्योंकि वे कौवों को रोटी खिलाने गए थे। अगला प्रश्न है, कृष्णदेव ने तेनालीराम से क्या सवाल पूछा? कृष्णदेव ने तेनालीराम से क्या सवाल पूछा? उत्तर है, कृष्णदेव ने तेनालीराम से पूछा कि हमारे राज्य में कितने कौवे हैं। कृष्णदेव ने तेनालीराम से पूछा कि हमारे राज्य में कितने कौवे हैं।
अगला प्रश्न है, प्रश्न चार, दरबारियों की तेनालीराम के बारे में क्या सोच थी? दरबारियों की तेनालीराम के बारे में क्या सोच थी? उत्तर है, दरबारी तेनालीराम की बुद्धिमानी से जलते थे, क्योंकि तेनालीराम अपनी बुद्धिमानी से हमेशा ही महाराज का दिल जीत लेते थे और महाराज उन्हें बदले में उपहार देते थे, इसलिए सारे दरबारी उनसे जलते थे, चिढ़ते थे। तो बच्चों, आपको ये सारा जो लिखित कार्य है अपनी हिंदी की कॉपी में करना है और बहुत ध्यानपूर्वक करना है। पहले पढ़ना है, फिर लिखना है और उसके बाद लिखने के बाद एक बार स्वयं इसे चेक करना है कि कहीं कोई गलती तो नहीं है, उसे ठीक करना है फिर, ठीक है। तो ये काम कर लिखना भी है और साथ ही इसे याद भी करना है। तो मिलते हैं अगली कक्षा में। आप सब अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद।